क्या वाला है अब जॉस बटलर ऑटोमेटिक सी चॉइस है। जॉनी बेयरस्टो की फिलहाल फॉर्म एवरेज है। देखो ये मैच एक ऐसा मैच होने वाला है जिसमें मेरे पास क्रेडिट्स का इशू होगा, मतलब क्रेडिट्स का चक्कर पड़ेगा तो देखो मेरे को तो पर्सनली बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि जब क्रेडिट्स का इशू होता है, पंगा पड़ता है, तभी पता लगता है कि भाई आप कितनी अच्छी dream11 team सिलेक्ट कर सकते हो। वरना जब क्रेडिट्स का पंगा नहीं है ना, सबको पता होता है यार ये वाला प्लेयर ले लो, ये ले लो, ये ले लो, क्रेडिट्स का इशू नहीं है तो दिक्कत नहीं है, होता है तो भाई फिर मज़ा आने वाला है। मतलब फिर आपको पता लगता है कि बड़े-बड़े दिग्गज प्लेयर्स में से आप कौन-कौन से प्लेयर सिलेक्ट करते हो जो आपको लग सकता है मतलब परफॉर्म कर सकते हैं। देखो क्विंटन डिकॉक यहाँ पे एक प्लेयर किसी बड़े दो प्लेयरों की एटलीस्ट मेरे को कुर्बानी देनी पड़ेगी, सारे मैं बड़े प्लेयर नहीं ले सकता हूँ। अगर देखो मैं क्विंटन डिकॉक को यहाँ पे team में ले लेता हूँ ना, फॉर्म इनडिफरेंट है, मेरी जो team का यहाँ पे dream11 team का बैलेंस है, क्रेडिट्स का बहुत ज़्यादा पंगा पड़ेगा तो फिर भी, लेकिन स्टिल मैं बिलीव करके चल रहा हूँ कि मैं क्विंटन डिकॉक को team में लूंगा। यहाँ से जॉनी बेयरस्टो को ड्रॉप कर रहा हूँ फिलहाल के लिए। फॉर्म जॉनी बेयरस्टो की भी इनडिफरेंट है क्विंटन डिकॉक की तरह ही, बट यहाँ पे मुझे लगता है कि क्विंटन डिकॉक यहाँ पे कोई स्पिनर के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं तो शुरू में कोई स्पिनर आपको अगर मिला तो मतलब मोइन अली शुरू में बॉलिंग कर सकते हैं, जो हालांकि स्पेशलिस्ट नहीं है लेकिन still Quinton de Kock back करेंगे, मतलब उन्हें रन्स डेफिनेटली करना चाहेंगे। तो यहाँ से मैंने दो विकेट कीपर्स लिए हैं। अब देखो यहाँ पे क्या होने वाला है, मेरा मन तो पूरा पूरा था कि मैं रासी वैन डेर डूसन को team में हंड्रेड परसेंट ले लूँ, बट क्रेडिट्स का इशू है तो यहाँ पे क्रेडिट्स की इशू की वजह से मैं रासी वैन डेर डूसन की जगह क्या कर रहा हूँ, ए मार्करम team में ले रहा हूँ। वरना मैं क्या करने वाला था यहाँ पे, मतलब क्रेडिट्स के इशू की वजह से रासी वैन डेर डूसन, क्विंटन डिकॉक, और यहाँ पे अगर क्रेडिट्स का इशू ना होता तो देखो मैं फिर ए मार्करम ये तीनों ले लेता, बट क्रेडिट्स का इशू है तो रासी वैन डेर डूसन को यहाँ पे सिलेक्ट नहीं कर रहा हूँ। फिर यहाँ पे रीजा हेंड्रिक्स ले लूंगा, एक तीसरा बैट्समैन साउथ अफ्रीका का। मिलर और टेंडा बवूमा फिलहाल मैं सिलेक्ट नहीं कर रहा हूँ। बवूमा का वैसे भी मतलब कभी चौथे पे खेल रहे हैं, कभी पांचवें पे खेल रहे हैं, एक फिक्स बैटिंग ऑर्डर नहीं है। हालांकि पिछले एक दो मैचेस से फॉर्म अच्छी है, बट स्टिल मैं बैक कर रहा हूँ। यहाँ पे रीजा हेंड्रिक्स को team में लूंगा। मतलब ऑप्शंस तो आपके सामने तीन हैं, तीनों में से आप कोई भी एक ले सकते हो, तो आपके पास चॉइस है। देखो आप बवूमा लेना चाहो तो एक बारी को ले सकते हो, मोस्ट welcome, लेकिन फिलहाल के लिए मैं हेंड्रिक्स के ऊपर ज़्यादा भरोसा जता रहा हूँ, मतलब जो ज़्यादा मैं मेरे को लगता है कि स्टार्ट्स अच्छी दे सकते हैं, बीस तीस चालीस कर सकते हैं। ये तीन बैट्समैन है मेरे पास यहाँ पे साउथ अफ्रीका के। इंग्लैंड का देखो जेसन रॉय और साथ के साथ डेविड मलान लूंगा। हालांकि डेविड मलान की भी फॉर्म है ना जो मतलब बहुत ही ज़्यादा पुअर रही है, लेकिन स्टिल बैकिंग करनी पड़ेगी और तीन बैट्समैन तो एटलीस्ट मेरे को इंग्लैंड के लेने होंगे। फिलहाल मैं ओइन मॉर्गन team में नहीं ले रहा हूँ, चाहे लास्ट मैच में फॉर्म में आए। जॉनी बेयरस्टो क्रेडिट्स की वजह से नहीं ले पाऊंगा और यहाँ पे रासी वैन डेर डूसन भी क्रेडिट्स की वजह से नहीं ले पाऊंगा। तो चलते हैं आगे।
यहाँ पे भाई ये पंगा ये पड़ने वाला है, मतलब देखो डी प्रिटोरियस आपके सामने चॉइसेस हैं, देखो नाइन क्रेडिट्स में या तो प्रिटोरियस आप ले लो या फिर यहाँ से आप ले लो तबरेज शमसी, दोनों में से कोई एक बॉलर ले सकते हो साउथ अफ्रीका का। चॉइस आपकी है कि आपको प्रिटोरियस लेना है या फिर शमसी लेना है। देखो प्रिटोरियस बाकी जब हल्की टीमों के अगेंस्ट खेले तो विकेट्स मिल गई डेथ ओवर्स में, बट अब सामने इंग्लैंड है तो यहाँ पे अगर रोक लगानी है ना इंग्लैंड को तो बीच के ओवर्स में लगानी पड़ेगी और वो लगाएंगे तबरेज शमसी। तो मैं तबरेज शमसी के साथ जा रहा हूँ। बाकी आपको लगता है कि प्रिटोरियस लास्ट के ओवर्स में विकेट्स ले सकते हैं तो प्रिटोरियस ले सकते हो। सिमिलरली केस क्या है, तीन बॉलर्स हैं, मोइन अली नाइन क्रेडिट्स में और आदिल रशीद और क्रिस वोक्स, तीनों में से मेरे को एक पिक करना है। देखो क्रेडिट्स का बहुत तगड़ा पंगा है तो यहाँ पे कुछ ना कुछ तो मतलब कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ेगा। तो आदिल रशीद, क्रिस वोक्स और मोइन अली, तीनों में से कोई एक पिक करना है। मैं क्रिस वोक्स के साथ जा रहा हूँ, हालांकि ज़्यादा लोग या तो आदिल रशीद के साथ जा रहे हैं सेवेंटी थ्री परसेंट या फिर मोइन अली के साथ जा रहे हैं सेवेंटी एट परसेंट, बट ये जो परसेंटेज होती है ना सिलेक्ट सिलेक्टेड बाय seventy seven percent people, इस पर ज़्यादा गौर मत करना। मतलब इसके हिसाब से अगर team बांटोगे ना तो भाई नाइन्टी परसेंट आपका होने वाला है कि आप हारने वाले हो, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। बाकी मोइन अली, अब इसीलिए मैंने team में नहीं पिक करा, मतलब सामने साउथ अफ्रीका की team है, स्ट्रॉन्ग बैटिंग लाइनअप है, तो मेरे को लगता है कि अगर स्टार्टिंग के ओवर्स में उन्हें विकेट्स ना मिली ना, मतलब क्विंटन डिकॉक की अगर विकेट मिल गई तो, तो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। जहां एक ओवर भी महंगा साबित हुआ ना, फिर मुझे लगता है कि मोइन अली आगे शायद बॉलिंग ना करवाएं। देखो लिविंगस्टन में बैटिंग बॉलिंग दोनों एक कंप्लीट पैकेज है और एट पॉइंट फाइव क्रेडिट्स में मुझे मिल रहे हैं, तो इसी वजह से मैं लिविंगस्टन को तो डेफिनेटली team में यहाँ पे लेने वाला हूँ। एट पॉइंट फाइव क्रेडिट्स में man with the golden arm, wickets भी ज़्यादातर ले जाते हैं। तो ये मेरी थिंकिंग है, बाकी हो सकता है कुछ चेंज आपको करना हो तो एक बारी को आप कर सकते हो। देखो एनरिक नॉर्टजे और केजी रबाडा नाइन पॉइंट फाइव क्रेडिट्स में मिल रहे हैं। अब इतने तो खुले क्रेडिट्स बट नहीं रहे हैं या इतने तो सस्ते प्लेयर्स हैं नहीं कि मैं सारे के सारे प्लेयर्स ले लूँ, दोनों में से एक लूँगा। फॉर्म बेहतरीन है एनरिक नॉर्टजे की, और ये एक ऐसा मटेरियल है ना, मतलब आप इसे कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो, इतनी घातक फॉर्म में है। और अगर इंग्लैंड को परेशान कोई कर सकते हैं ना, वो तबरेज शमसी और एनरिक नॉर्टजे ही रहने वाली हैं, क्योंकि मैंने दोनों को पिक कर लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एट पॉइंट फाइव क्रेडिट्स बचे हैं, तो लास्ट चॉइस है तो क्रिस जॉर्डन को पिक कर लूँगा, मतलब जो स्पेशलिस्ट है और डेथ ओवर्स में काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं, आउटस्टैंडिंग फील्डर है, अगर बैटिंग का मौका मिला तो थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं। बाकी अगर देखो यहाँ से डेविड विली खेल गए ना एट क्रेडिट्स में, बाय चांस क्या हुआ मार्क वुड ना खेले जो कि एट पॉइंट फाइव में है, डेविड विली खेलते हैं ना तो एक बारी को मैं डेविड विली लेके फिर एक बड़ा प्लेयर ले सकता हूँ जो कि मेरा पॉइंट फाइव क्रेडिट्स बच जाएंगे अगर डेविड विली खेलते हैं देखो तो तब की बात है। बाकी team आपके सामने है, ये मैंने team सिलेक्ट करी है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूं तो देखो मैं बैक कर रहा हूं इस मैच में। वैसे तो ज़्यादातर लोग क्या करेंगे, देखो लास्ट की दो इनिंग्स बहुत ही माइंड ब्लोइंग गई है जॉस बटलर की। 60 से 70 परसेंट लोग बनाने वाले हैं जॉस बटलर इस मैच में कैप्टन, बट थोड़ी सी थिंकिंग अलग करनी पड़ेगी। हालांकि फॉर्म बहुत खतरनाक है जॉस बटलर की, बट सामने जो अपोजिशन है ना वो आराम से आपको चैन की सांस नहीं लेने देती। साउथ अफ्रीका की बॉलिंग मैं फिर से कह रहा हूँ बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। जॉस बटलर को जितना दो मैचेस में आसानी हुई ना, मतलब उतनी इस मैच में होगी या नहीं होगी ये समय ही बताएगा। वैसे फॉर्म बहुत तगड़ी है। बाकी आपको जॉस बटलर कैप्टन बनाना है तो मोस्ट welcome आप बना सकते हो, अगर आपको फिर लगता है वो एक तगड़ी इनिंग्स खेल सकते हैं। Quinton de Kock captain, Jason Roy vice captain. ये है मेरी वाइस कैप्टन की पहली रिकमेंडेशन इस मैच में। बड़ी इनिंग्स जेसन रॉय की डेफिनेटली ड्यू है। थोड़ा सा वो स्टार्टिंग के अगर दो तीन चार ओवर्स खेल गए ना मतलब, तो थोड़ा सा जल्दी कर जाते हैं कई बार, जो कि उनका स्टाइल है, कई बार उनका डाउनफॉल भी होता है वही। और अगर वो दो तीन चार ओवर शुरू के निकल गए केजी रबाडा एनरिक नॉर्टजे के, तो एक बड़ी इनिंग्स देखने को मिलेगी जेसन रॉय द्वारा। सेकंड पिक जो मेरी रहने वाली है वाइस कैप्टन की, वो रहने वाली है एनरिक नॉर्टजे। बहुत ही ज़्यादा माइंड ब्लोइंग फॉर्म में है भाई, मतलब इनकी पेस, इनकी बाउंस, इनकी स्पीड, सब कुछ बहुत ही घातक चल रहा है। तो first recommendation Jason Roy vice captain की, सेकंड रिकमेंडेशन एनरिक नॉर्टजे। तो ये है मेरी चॉइसेस। बाकी कुछ अलग लग रहा है तो अलग कर सकते हो, जॉस बटलर को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, या फिर आयदन मार्करम भी चॉइस काफ़ी अच्छी है। तो मतलब चॉइसेस बहुत सारी हैं, लेकिन आपके ऊपर है आपको कौन सी चॉइस करनी है और कौन सी नहीं। फाइनल team जो कि आने वाली है मैच शुरू होने से 20 मिनट पहले, ये फाइनल team नहीं है जो मैंने अभी अभी आपको दी है। साढ़े सात बजे शाम को मैच शुरू है तो सात बज के दस मिनट में मैं अपनी फाइनल team दे दूंगा। और वो फाइनल team कहाँ पे आने वाली है, वो फाइनल team आने वाली है मेरे टेलीग्राम चैनल पे। फुल एंड फाइनल team आएगी टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ध्यान से देख लो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है, सीधा मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको ले जाएगा और वहां से आपको फटाफट से ज्वाइन कर लेना है मेरे टेलीग्राम चैनल को। देखो अगर लिंक के थ्रू ज्वाइन नहीं करना है ना, बहुत ज़्यादा आसान मेथड है। जैसे ही टेलीग्राम ओपन करोगे ना आप, आपको साथ ही यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा, ये टॉप मोस्ट साइड पे, राइट साइड पे, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको मेरा यहाँ पे यूज़र नेम टाइप करना होगा टेलीग्राम का, जो कि है क्रिक ज्ञान। तेईस हज़ार चार सब्सक्राइबर्स वाला चैनल है, यही है ओरिजिनल चैनल जिसके साथ आपको जुड़ना है, जिसके साथ आपको जाना है, और एग्जैक्टली ये चीज़ आपको सेम टाइप कर देनी है सर्च वाले ऑप्शन में। क्रिक ज्ञान, ये है मेरे टेलीग्राम चैनल का यूज़र नेम जो कि आपको टाइप करना है सर्च वाले ऑप्शन में। टाइपिंग मिस्टेक मत करना, एग्जैक्टली बिल्कुल सेम टू सेम यही चीज़ टाइप करनी है, क्रिक ज्ञान। बाकी मेरे चैनल का नाम है क्रिकेट ज्ञान। दोनों के दोनों चैनल फेक है मार्केट में, दोनों ने मेरा सेम लोगो यूज़ कर रखा है और दोनों ने मतलब कुछ ना कुछ यहाँ पे अपने चैनल का नाम मेरे से मिलता जुलता रख लिया, at the rate Crick Gyan, at the rate Crick Gyan, cricket Gyan, at the rate Crick Gyan. Totally fake channel है दोनों के दोनों, दोनों के दोनों के सब्सक्राइबर्स भी टोटली फेक हैं। ओरिजिनल चैनल है ये वाला। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे साथ ही अंदर एंट्री मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे। ये मैंने करा क्लिक, ये मिली अंदर एंट्री।
और देख सकते हो मैच शुरू होने से पहले किसने टॉस जीता, फाइनल प्लेइंग 11, और ये है फुल एंड फाइनल team जिसके लिए आपको वेट करना है और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। देखो विनिंग्स तभी होंगी जब आप टेलीग्राम चैनल का हिस्सा बनोगे, क्योंकि फाइनल team यहीं पे आएगी। इसके अलावा ये जो team है आपके सामने ये है स्मॉल लीग और हेड टू हेड की फाइनल team. जो मैंने वीडियो में team दी है वो भी स्मॉल लीग और हेड टू हेड की ही फाइनल team है। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस भी आपको यहीं पे मिलने वाली है। जो मैंने अभी चॉइसेस दी हैं जो फाइनल team के बाद आएंगी, सेम भी हो सकती हैं अलग भी हो सकती है, तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना दोस्तों। अभी के लिए दोस्तों इतना ही, बाकी की सारी न्यूज़ और अपडेट्स भी यहीं पे आने वाली हैं, तो फटाफट से ज्वाइन कर लो टेलीग्राम चैनल को अगर अभी तक ज्वाइन नहीं करा तो। वीडियो को लाइक कीजिएगा तहे दिल से अगर वीडियो अच्छी लगी, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। तो अभी के लिए thank you very much दोस्तों।